अगर कोई आप से ये कहे कि आप सिर्फ पांच सो या हजार रुपे महिने में देश से बार संगापूर, हॉंग कॉंग, आस्टूलिया जैसे देशों की प्रॉपर्टी में निवेश कर सकते हैं तो क्या आप विश्वास करेंगे? पहले तो बिल्कुल नहीं करेंगे. लेकिन सिर्फ फंड के द्वारा आप महस पांच सो रुपे या हजार रुपे की राश्री से भी इन देशों की प्रॉपर्टी में निवेश करके फायदा उठा सकते हैं. पीजी आएम इंडिया मीच्वल फंड भी ऑक्तोबर में ऐसा ही ग्लूबल आरी आईटी फंड ऑफ फंड लानी की तैयारी कर रहा है. इसके बाद पिछले साल दिस्संबर में ही कोटक इंटरनाशनल आरी आईटी फंड ऑफ फंड लांच हो चुका है. बहराल आईए पहले ये जान लेते हैं कि आरी आईटी इस होते क्या हैं? रियल स्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट यानि की आरी आईटी इस ऐसी रियल स्टेट प्रॉपर्टी में निवेश करते हैं जहां से लगातार आपको इंकम हो सकती है. आरी आईटी इस बहुत सारे निवेशकों से जुटाए फंड को ऐसी प्रॉपर्टी में लगाता है और फिर उनसे जो कमाई होती है उसका लाब में बाट देता है भारत में ऐसे आरी आईटी अब शेयर बाजार में लिस्टेट भी होने लगे हैं ऐसे फंड आफ फंड यानी एफो एफ का नेट असेट वैल्यू यानी के एनेवी रुपए में दिखाया जाता है तो घरेलू निवेशकों को डॉलर के मुकाबले रुपए में गिरावट का भी फायदा मिलता है जिसमें दोहरा फायदा आपको मिल सकता है यूकि रुपएटि की खेमत अप्रिशेट होती है यानि बढ़ती है तो अगर आप जोखिम लेने के लिए त्यार है और आपका निवेश लक्ष लॉंग टर्म के लिए है तो ऐसे फंड आपके लिए काफी उप्यूपत हैं महिंद्रा मैनुलाइफ मुच्वल फंड ने एक रियल स्टेट इंवेस्टमेंट ट्रस्ट की शुरुआत की है इसका नाम है महिंद्रा मुनुलाइफ एशिया पैसिफिक आरी आईटी फंड ओफंड मेपी आरेफ निवेश के लिए 28 सिदंबर से खुला है यह फंड अंतरराइश्टमें इसतर की आरी आईटी में निवेश करेगा इस फंड में निवेश किया गया इसारा धन दुनिया भर के कई सारी आरी आईटी में लगाया जाएगा निव फंड ओफर 12 उक्तोबर को बंद हो जाएगा COVID vaccination के बाद दुनिया के अर्थवय वस्ताओं में जो सुधार की उमीद है उसका ये fund फायदा उठाएगा ये Asia Pacific Focus Fund है यानि कि ये Singapore, Hong Kong, Australia या अधी देशों के real estate से जुड़े REIT में अपना पैसा लगाएगा ये एक fund of fund offer है जिसमें निवेश्यकों से जुटाया गया पैसा एक दूसरे fund Manolife Global Fund एशिया Pacific में लगाया जाएगा इस fund में आपको शुरुआती आवधिन के लिए 5000 रुपे देने होंगे लेकिन उसके बाद आप हर महीने SIP के दौरा महज 1000 रुपे या उसके गुनक में या हर तिमाही महज 1500 रुपे यानि हर महीने 500 रुपे का निवेश कर सकते हैं अगर आप अपने fund में विवधता चाहते हैं और शेयर मारकेट आदी में निवेश के जोखिम को उठाने के लिए तयार है यानि उस जोखिम के भरबाई का कोई रास्ता चाहते हैं तो ऐसे fund में आप निवेश कर सकते हैं हलागे इस निवेश का थीम रियल स्टेट है इसलिए निवेश को उतार चड़ाव के लिए नुकसान के लिए भी हमेशा तयार रहना चाहिए झाल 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 झाल